तो दोस्तो मैं आप सबसे सिफ यही अपील करूँगा और सबसे यही कहूँगा कि आप अपनी अपनी सिहत का क्याल खुद रखें बचें बचाव करें और दुसरों को भी गाइड करें बचने के लिए बस मुझे लगता है कि यह मोसम सिर्फ और सिर्फ वीक टू वीक का है तो सीतु मिश्रा जी हाई कैसे हैं अब तो इसलिए ठंड काफी है और सीतु मिश्रा जी हैलो लेख रहे हैं तो अब हम चलेंगे सामने सामने जाके देखते हैं एक मिस्टर लव जी आ रहे हैं अगे लव इनको तो ऐसे लव हुएता है और ठंड की बज़ा से तो सारे लोग परिशान है और ठंड होना भी तो जरूरी है तो जैशराम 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 और आप देख सकते हैं सामने एक बड़ी बिल्डिंग भी त्यार हो रही है जिसका बहुत बड़ा बोर्ड भी लगा है लेमन का भी पेड़ है, बिल पत्तर का पेड़ है, अमरूद का पेड़ है, पर ठंड ने इन सब को अपनी च्वेड में रखा हुआ है, तो जैशराम सामने हाइवे है, सामने हाइवे दिख रहा है आपको, और हाइवे पर गाड़ियां भी चल रही है, ऐसा कुछ नहीं है, कि और मौसम अफेश से लोग, तो तो यह चीज कर रही है, ओ भाई साफ क्या कर रहे हो, तो अब भी यह था एक महौल, और ठंड से परेशानी तो है, सब को है, लेकिन उससे बचने का तरीका भी तो है, कि अपने आपको सेफ रखने के लिए, आप अच्छे गरम कपड़े डालें, जैसे भी, कोई शर्माने की लोड नहीं है, ना यह पराने, चार साल पराने, दो साल पराने, एक साल पराने, जैसे मैं डालता हूँ, चाहिश यह साल पराने, टेंशन लेने की लोड नहीं होती ह तो आप अपने आपको बचाना है तो इस अपर सकते हैं तो जैशिराम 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 जै लेकर और साफूंद अब मैं नगा पत्त का बी खाल वेसे ही हो गया है। देखो यह बड़े बिल लगे हुए हैं। हैं यहां इसके नीचे सफ़ाई भी की जा रही है। और इन बिलों के बीच यह सामने अमरूद का बुटा भी है। अमरूद का बूटा भी है और जिसके लिए लेकिन एक बड़ा फूल का एक बूटा था बड़ा ही बूटा है फूल का यह सामने दखो वो कॉम्पनी का जेंसेट लगा है यह कॉम्पनी का रियर एरिया है सूरज भी सामने दखाई दे रहा हुगा लेकिन ठंडी हवाएं किसी को नजर नहीं आर्या हुगा इसलिए बच के रहे गया यह अम्रूद किसी की नजर नहीं आथा और बच के रहे क loyal दोस्तों ईह दो आप अभार हात लग गया अब एक油 चीड़ाम चीड़ाम चाहomnेजिति जेराम दोस्तों दोस्तों जेड़ाम चीड़ाम। बझाइब